हेलो एवरीवन सो आज के इस वीडियो में ना आपको ये चीज़ सीखने को मिलेगी कि हिंदी में कितनी अजीब तरीके से एंडिंग होती है और इंग्लिश में कितना सिंपल हम उसको बना सकते हैं। तो आपको क्या करना है, आपको हिंदी सुननी है, उसको अपने माइंड में ट्रांसलेट करना है, फिर आपको मैच करना है। आप बीच में वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं हिंदी सुनने के बाद, अगर आपको टाइम चाहिए उसको ट्रांसलेट करने का। तो चलिए पहले सेंटेंस के साथ वीडियो को शुरू करते हैं। तो पहला सेंटेंस है हमारे पास, हाँ ये रहा, अरे ये सब छोड़ो और पंजाब की नंबर वन चाय पियो। ठीक है, अब जैसे हम बोलते हैं ना यार ये सब छोड़, ठीक है, तो छोड़ने को हम या तो लीव भी लगा सकते हैं, यार लीव ऑल दिस, ऐसे भी हम बोल सकते हैं। एक होता है forget it all, forget it all, forget it all का मतलब ये सब भूल जा, ये वाला जो तरीका होता है। ठीक है, तो छोड़ने को अरे यार ये सब छोड़ कि मतलब इन सब बातों में क्यों पड़ा हुआ है, ये सब बातें छोड़, यहाँ पे हम बोल सकते हैं तो यार लीव इट, ये भी एक सिंपल है। इसको अगर आपको थोड़ा सा चेंज करना है, लीव इट बहुत ज़्यादा आप यूज़ करते हो, आपको कुछ नया चाहिए, तो इसलिए मैंने यहाँ पे कुछ नया टर्म आपके लिए लेकर आया हूँ, वो है फॉरगेट इट ऑल. ठीक है, ये सब भूल जा, and drink Punjab number one tea. ठीक है, और पंजाब की नंबर वन चाय पियो। ठीक है, ये सब भूल जाओ, पंजाब की नंबर वन चाय पियो। अगला है तुम इतने खुश कैसे हो सकते हो। ठीक है, अब मैंने चीज़ कई बार बताई है, होने के लिए जब होने वाला सेंस आए ना तो वहाँ पे बी का यूज़ होता है। ठीक है, बी। सो यहाँ पे इसने बोला how can you be so happy, तुम इतने खुश कैसे हो सकते हो। ठीक है, अब जैसे मैं बोलूँ यार कमरे में कोई हो सकता है, ठीक है, तो someone can be in the room. ठीक है, अब जैसे मे के साथ भी लग जाता है ना बी, हो सकता है वो सो रहा हो, मे बी ही स्लीपिंग, ऐसे। ठीक है, सो जहाँ पे होने वाला कुछ कोई सेंस आता है ना, अब देखिएगा बी ज़्यादा लगेगा। दिमाग में कुछ इस तरीके के सेंटेंसेस सोचो जिसमें होना कुछ होता हो, ठीक है, लगे, और वहाँ पे उसको बनाने की कोशिश करो। कमेंट बॉक्स में लिख देना, मैं वहाँ पे रिप्लाई भी कर दूंगा आपको। सो तुम इतने खुश कैसे हो सकते हो, how can you be so happy. उदास मत हो, डोंट बी अपसेट, खुश हो जाओ, बी हैप्पी, इस तरीके से। प्यार, प्यार में सॉरी, बदले में प्यार की उम्मीद किए बिना तुम मुझे कैसे प्यार कर सकते हो। ठीक है, अब देखिए पहले तो छोटे-छोटे से जो वर्ड्स हैं उनको समझ लेते हैं। बदले में, ठीक है, इसका होता है रिटर्न। ठीक है, रिटर्न कि जैसे हम कहते हैं ना कि बदल कि ये सामान ले लो, बदले में ये सामान दे दो, सो वो होता है इन रिटर्न। ठीक, दूसरा होता है उम्मीद करना। ठीक है, तो उम्मीद करने को क्या हम बोलते हैं, एक्सपेक्ट करना किसी से। ठीक है, किसी से कुछ एक्सपेक्ट करना कि मुझे तुमसे ये एक्सपेक्टेशन नहीं थी। ठीक है, I did not expect this from you, कि मुझे तुमसे ये उम्मीद नहीं थी। ठीक, तो बदला हो गया हमारा रिटर्न, बदले में हो गया रिटर्न, उम्मीद हो गया हमारी एक्सपेक्टेशन, और बाकी तो सिंपल है ही। ठीक, सो पहला क्या बनेगा, तुम मुझे कैसे प्यार कर सकते हो, ठीक है, हम ये पहले ये बनाएंगे, तुम मुझे कैसे प्यार कर सकते हो। सकता है सकती है वाला सेंटेंस आ रहा है, कैसे के लिए हाउ का यूज़ होगा। So how can you love me, how can you love me, तुम मुझे कैसे प्यार कर सकते हो बिना ये चीज़ किए। सो बिना के लिए हम वहाँ पे यूज़ करते हैं विदाउट, ठीक है, कि, आ, बिना भूले टाइम से आ जाना। So be there on time without forgetting, so वहाँ पे विदाउट का यूज़ होता है। सो बिना, आ, बिना, आ, बदले में प्यार की उम्मीद किए। So without expecting love in return, without expecting, ये उम्मीद किए बिना, लव इन रिटर्न, बदले में प्यार की, ठीक। तो पूरा सेंटेंस क्या बना कि, आ, तुम मुझ, आ, कि बदले में प्यार की उम्मीद किए बिना तुम मुझे कैसे प्यार कर सकते हो। So how can you love me without expecting love in return. क्या आपको प्यार में दर्द नहीं होता, ठीक है। अब ये क्या आपको प्यार में दर्द नहीं होता है, अब ता है ती है से समझ जाओ कि ये प्रेजेंट इंडेफिनिट सेंटेंस है, do does का यूज़ होगा। तुम की बात चल रही है, क्या तुम है, तो तुम के साथ डू लगेगा। अब नेगेटिव सेंटेंस है, नहीं होता तो डू बाहर आएगा। सो don't you या फिर do you not, एक ही चीज़ है, do you not या फिर don't you, ठीक है। So don't you feel pain in love, ठीक। अब यहाँ पे दर्द नहीं होता, अब देखिए आपके दिमाग में सेंटेंस आएगा दर्द नहीं होता, इसको कैसे बनाएंगे, तो मतलब क्या तुम्हें दर्द महसूस नहीं होता। अब जैसे किसी को आपने किसी से पूछना हो यार दर्द हो रहा है क्या तुझे, ठीक है, क्या तुम्हें दर्द हो रहा है, तो इसको कैसे बोलोगे। सो वहाँ पे फील आ जाएगा, महसूस हो रहा है क्या, so are you feeling the pain, इस तरीके से, ठीक है। सो क्या आपको प्यार में दर्द नहीं होता, don't you feel pain in love. अब ये कह रहा है प्यार तो रब का तोहफा है, प्यार तो रब का तोहफा है, ये तो सिंपल सा है, लव इज गॉड्स गिफ्ट, ठीक है, लव इज गॉड्स गिफ्ट, प्यार तो लव का, ओ, आ, प्यार तो रब का तोहफा है, ठीक है। रब मतलब भगवान, ऊपर वाला, गॉड, ठीक है। So love is God's gift, तो प्यार में दर्द कैसा। अब देखो हम बोलते इस तरीके से हैं, या दोस्ती में लड़ाई कैसी, ठीक है, ऐसे हम बोलते हैं। लेकिन आपको ऐसी चीज़ें जब दिमाग में आए, अब लोग यही बोलते हैं कि सर इंग्लिश से हिंदी, बस सॉरी हिंदी से इंग्लिश जब ट्रांसलेट करने जाते हैं समझ में नहीं आता कैसे करें, सिंपल सिंपल सेंटेंस तो हम कन्वर्ट कर लेते हैं, यहाँ प्रॉब्लम आती है। तो यहाँ प्रॉब्लम यही आती है। अब मेरे पास लाइन है तो प्यार में दर्द कैसा, ठीक है, तो इसको ना बिल्कुल आप वर्ड टू वर्ड ट्रांसलेट मत करो, नहीं होगा, ठीक है। अब आपको पहले क्या करना है, इसको एक ऐसी लैंग्वेज में कन्वर्ट करना है जहाँ पे सेंस बिल्कुल सेम रहेगा, सेंस यही रहेगा, लेकिन आपके लिए वो थोड़ी बुकिश लैंग्वेज होनी चाहिए। सो मतलब प्यार में दर्द कैसा, इसको हम बोलेंगे कि प्यार में दर्द कैसा हो सकता है, ठीक है, प्यार में दर्द कैसे हो सकता है। तो होने के लिए पहली बात बी लगेगा, ठीक है, प्यार में दर्द कैसे हो सकता है तो बी लगेगा, सकता है सकती है वाला सेंटेंस है तो कैन लगेगा, ठीक है। सो अब इस सेंटेंस को हम ऐसे बनाएंगे, प्यार में दर्द कैसे हो सकता है। So how can there be pain in love. अब कोई भी चीज़ की एग्जिस्टेंस बतानी है, ठीक है, कि किसी चीज़ में क्या है, कुछ है कुछ नहीं है, तो देयर का यूज़ होता है ऐसी चीज़ में कि फ्रिज में आइस है, so there is ice in the fridge. Fridge में आइस नहीं है तब भी देयर का यूज़ होगा। तो यहाँ पे ये कह रहा है कि दर्द की एग्जिस्टेंस के बारे में बात कर रहा है कि कैसे हो सकता है, दर्द की एग्जिस्टेंस के बारे में बात कर सकता है, कर रहा है। So how can there be pain in love, ठीक है, फ्रिज में आइस क्यों, कैसे हो सकती है। So how can be ice, ठीक है, देयर इन द फ्रिज, ऐसे हम बात करेंगे। यार दोस्ती में लड़ाई कैसी, या फिर दोस्ती में, आ, छुपाना कैसा, इस तरीके की जो चीज़ होती है ना, दोस्ती में लड़ाई कैसी। सो हाउ, मतलब दोस्ती में लड़ाई कैसे हो सकती है। So how can, how can there be fight in the friendship, ऐसे। तो बी का यूज़ होता है होने वाले सेंस में। अगला देखते हैं, देखो मुझे तुम में रब दिखता है इसलिए मुझे तुमसे प्यार हो गया। अब ये दो सेंटेंसेस है, प्रेजेंट इंडेफिनिट है और फिर पास्ट इंडेफिनिट है। तो मुझे तुम में रब दिखता है, ये है आपका प्रेजेंट इंडेफिनिट, ठीक है। I see God in you, do छुपा हुआ है यहाँ पे सी के अंदर, तो कोई चेंज नहीं होता है। तो ये कह रहा लुक, देखो, आई सी, मैं देखता हूँ गॉड इन यू, रब तुम्हारे अंदर, मैं तुम्हारे अंदर या फिर तुम में, हम बोल देते हैं ना ऐसे हिंदी में कि तुम में, तो तुम में का मतलब क्या होता है, तुम्हारे अंदर, ठीक है। So I see God in you, इसीलिए मुझे तुमसे प्यार हो गया। अब ये हुआ आपका पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस, इसीलिए मुझे तुमसे प्यार हो गया। अब ये सेंटेंस ना, अब आप ये भी सोचोगे कि भाई पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस क्यों होना चाहिए, ये सेंटेंस तो आपका प्रेजेंट परफेक्ट होना चाहिए, क्योंकि प्यार पास्ट में हुआ लेकिन इम्पैक्ट तो अभी भी होगा, क्योंकि प्यार तो हो गए उसके दिल में। बिल्कुल सही बात है। अब मैंने ये चीज़ कई बार बताई हुई है, पास्ट इंडेफिनिट और प्रेजेंट परफेक्ट बहुत ही ज़्यादा इंटरचेंजेबल सेंटेंसेस होते हैं, बहुत ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो यहाँ पे भी आप चाहो तो प्रेजेंट परफेक्ट में बना दो, आप चाहो तो पास्ट इंडेफिनिट में बना दो, इसलिए मुझे तुमसे प्यार हो गया, ठीक है। सो आई फेल, ठीक है, फॉल की सेकंड फॉर्म है ये। So I fell in love with you, ठीक है। सो आई लव्ड यू, ऐसे भी कर सकते हैं कि मैं तुमसे प्यार करने लगा, सो आई लव्ड यू, लेकिन मुझे तुमसे प्यार हो गया, तो मतलब वहाँ पे हम फेल इन लव का यूज़ करते हैं, फॉल इन लव का यूज़ करते हैं। So I fell in love with you, मैं तुमसे प्यार, मुझे तुमसे प्यार हो गया। अब एक चीज़ और है यहाँ पे, आ, नहीं, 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 वो इसमें नहीं है। तुम्हें किसी और में रब दिखा तो तुम्हें उससे प्यार हो गया, ठीक है। तुम अब ये दोनों जो सेंटेंसेस हैं, ये दोनों सेंटेंसेस ही आपके पास्ट इंडेफिनिट है कि तुम्हें किसी और में रब दिखा, ठीक है। सो यहाँ पे क्या है, किसी और में मतलब समवन एल्स, ठीक है, एल्स का यूज़ यहाँ पे होता है, समवन एल्स का मतलब किसी और, ठीक। तुम्हें किसी और में रब दिखा, पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है। So you saw God in someone else, see की सेकंड फॉर्म लग गई, you saw तुमने देखा, ठीक है। अब तुम्हें दिखा, इस चीज़ के पीछे मत जाना, तो ठीक है। तो इसको पहले आपको नॉर्मल लैंग्वेज में ट्रांसलेट करो कि तुमने देखा किसी और में रब, you saw God in someone else, तो तुम्हें उससे प्यार हो गया। अब यहाँ पे ये चीज़ देखो, तो से सेंटेंस शुरू हो रहा है, तो तुम्हें उससे प्यार हो गया, बिल्कुल हो रहा है। सो यहाँ पे इस तो के लिए English बनेगी सो या then, आप दोनों में से यहाँ पे कुछ भी लगा सकते हो। तो मैंने यही बोला है, अगर तो बीच में ऐसे आ रहा है कि मैं तो नहीं जाऊँगा, तो यहाँ पे तो से शुरू नहीं हो रहा, इस कंडीशन में तो की English नहीं बनती है। लेकिन यहाँ पे देखो आप, तुम्हें किसी और में रब दिखा तो तुम्हें उससे प्यार हो गया, यहाँ पे तो से सेंटेंस शुरू हो रहा है। So you fell in love with him, ठीक है, ये भी फॉल की सेकंड फॉर्म है। So you fell in love with him, तो तुम्हें उससे प्यार हो गया। तो पूरा सेंटेंस क्या बना, तुम्हें किसी और में रब दिखा तो तुम्हें उससे प्यार हो गया। You saw God in someone else so you fell in love with him. अब तुम्हें इस सब की चिंता नहीं करनी चाहिए, ठीक है, अब तुम्हें इस सब की चिंता नहीं करनी चाहिए। ऐसे सेंटेंस ना शुड वाले होते हैं, ठीक है। So you should not worry, you should not worry, तुम्हें नहीं चिंता करनी चाहिए अबाउट ऑल दिस। अबाउट का मतलब किसी चीज़ के बारे में। सो अबाउट ऑल दिस, इस सब के बारे में, इस सब के बारे में। So now you should not worry about all this. I ऐसे भी मैं इसको ऐसे बोल सकता हूँ, नाउ डोंट वरी, ठीक है, now don't worry about all this, कि इस सब की चिंता मत करो, ऐसे भी बोल सकता हूँ मैं, वो भी सही है। So now you should not worry, uh, about all this, you just, तुम बस, जस्ट का मतलब बस, तुम बस गर्मा गर्म चाय पियो। अब देखिए गर्मा गर्म के लिए ना, गर्मा गर्म पे कंफ्यूज मत होना कि गर्मा गर्म के लिए क्या लगाऊँ, सिर्फ यही रहेगा ड्रिंक दिस हॉट टी, कि ये गरम गरम चाय पियो, ठीक है। तो गरम गरम हिंदी में बोल देते हैं हम, English में आपको गरम गरम के लिए कुछ ऐसा नहीं बोलना है। लेकिन एक चीज़ आपको सिखा देता हूँ कि जैसे गर्मा गरम कुछ रहता है ना, कुछ भी, कि बहुत गरम गरम एकदम, जैसे समोसा है मान लो, तो अभी कढ़ाई में से तल के आया है, सो उस चीज़ को हम क्या बोलते हैं पता है, एकदम गरम गरम, उस चीज़ को हम बोलते हैं पाइपिंग हॉट, पाइपिंग हॉट, ठीक है। तो वो चीज़ को हम ऐसे बोलते हैं। और एक चीज़ यहाँ पे और बता दूँ, जो सेंटेंस था ना ये, ये था कि यहाँ पे जो एंड में ना तुम बस, तो लेकिन, लेकिन यहाँ पे था तुम तो बस गर्मा गर्म चाय पियो। तो यहाँ पे जैसे हम बोलते हैं ना कि यार तुम इन सब चीज़ों की चिंता मत करो, तुम तो बस आराम से अपना खाओ पियो मज़े लो, ठीक है। सो वो तुम तो बस, उस तो के, उस तो के इग्नोर कर सकते हैं क्योंकि वो तो से सेंटेंस नहीं बनता। तो यहाँ पे बोला तुम बस गर्मा गर्म चाय पियो, तो सेंटेंस बना you just drink this hot tea, तुम बस ये गर्म गर्म चाय पियो, you just drink this hot tea.
अभी कह रही है मेरी ज़िंदगी इतनी भी आसान नहीं है राज, ठीक है। So my life is not that simple Raj. So भी वाला जो सेंस है ना, इस भी के लिए कुछ नहीं लगाना होता है, ठीक है, वो इतने के अंदर ही आ जाता है। जैसे मैं बोलूँ ना कि यार, अ, एग्ज़ाम इतना भी आसान नहीं था जितना तू बोल रहा है, ठीक है। So the exam was not that easy as you are saying, कि इतना भी आसान नहीं था। तो इतना भी वाला जो होता है, इस भी के लिए हम कुछ नहीं लगाते हैं, वो दैट के अंदर ही आ जाता है, ठीक है। तो यहाँ पे कह रहे हैं मेरी ज़िंदगी इतनी भी आसान नहीं है Raj, my life is not that simple, ठीक है, आसान नहीं है, सिंपल नहीं है। So my life is not that simple Raj, मेरी ज़िंदगी इतनी भी आसान नहीं है राज। मुझे किसी में रब नहीं दिखता है, ठीक है। अब आप इसको पहले तो मुझे किसी में रब नहीं दिखता है, इसको आप नॉर्मल सेंटेंस में तोड़ो, क्योंकि ये तो एक कंफ्यूजिंग, अ, कंफ्यूजिंग टर्म सी लग रही है। सो नॉर्मल सेंटेंस क्या होगा इसका हमारा कि मैं, मैं किसी में रब नहीं देखती हूँ, मैं किसी में रब नहीं देखती हूँ, ठीक है। सो मुझे किसी में रब नहीं दिखता है, तो दिखता है इसको क्या बनाऊँ, यहाँ कंफ्यूज नहीं होना है, मैं किसी में रब नहीं देखती हूँ। So I don't see God in anyone, ठीक है। ताहे तीहे वाला सेंटेंस है, आई के साथ do, do का यूज़ होगा। So I don't, I don't see God in anyone, मुझे किसी में रब नहीं दिखता है, मैं किसी में रब नहीं देखती हूँ। मैंने तो प्यार के लिए अपने सारे दरवाजे बंद कर रखे थे। अब यहाँ पे ना आप एक चीज़ समझने की कोशिश करना, पहले आप पूरा सेंटेंस सुनो। मैंने तो प्यार के लिए अपने सारे दरवाजे बंद कर रखे थे, फिर तुम हंसते नाचते गाते आए और बोल दिया कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। ये आपने पूरी लाइन सुनी। अब यहाँ पे एक आप थोड़ा सा दिमाग लगाओ, मैंने दरवाजे बंद कर रखे थे, फिर तुम आए, ठीक है। सो आने वाला जो काम है ये पास्ट में हुआ, ठीक है। मैंने दरवाजे कब बंद कर रखे थे? तुम्हारे आने के बाद बंद किए थे या फिर तुम्हारे आने से पहले ही बंद कर रखे थे? तो मैंने जो दरवाजे बंद कर रखे थे तुम्हारे आने से पहले ही बंद कर रखे थे। अगर इसको मैं जर्नली नॉर्मल टर्म में बोलूँ कि मैंने घर के दरवाजे बंद कर रखे थे, फिर तुम आए और तुमने बैल बजाई, तो मैंने जब वो बंद किए दरवाजे, वो तुम्हारे आने से पहले ही किए होंगे ना। तो पास्ट का पास्ट, ठीक है, मैं तुम्हारे आने की बात कर रहा हूँ, वो भी पास्ट का सेंटेंस है। उससे भी पहले मैंने क्या किया, दरवाजे बंद कर लिए। सो वो है पास्ट का पास्ट। जो पास्ट का पास्ट होता है वो होता है पास्ट परफेक्ट सेंटेंस, ठीक है। मतलब कि जिस पास्ट की कंडीशन की मैं बात कर रहा हूँ उसके भी पास्ट में कोई ऐसा काम हो गया जिसका असर उस सिचुएशन तक था पास्ट वाली, तो वो पास्ट परफेक्ट सेंटेंस होता है। जैसे कि मेरे पहुंचने से पहले ट्रेन जा चुकी थी, ट्रेन चली गई थी, ठीक है। सो ट्रेन कब गई? मेरे पहुंचने से पहले। जब मैं पहुंचा, ये भी पास्ट की बात है, और उससे पहले ट्रेन चली गई। मतलब ट्रेन गई है साढ़े बारह बजे, मैं पहुंचा हूं एक बजे, लेकिन एक बजे उस चीज़ का इम्पैक्ट है। क्या इम्पैक्ट है? क्योंकि ट्रेन वहाँ नहीं है।
तो ये चीज़ होती है पास्ट परफेक्ट सेंटेंस। अब ये कह रही है कि मैंने दरवाजे बंद कर रखे थे, ठीक है, मतलब बंद कर चुकी थी, वो वाला सेंस आएगा कि मैंने बंद कर रखे थे सारे दरवाजे, फिर तुम आए और तुमने, अ, हाँ, नाचते गाते आए और तुमने बोल दिया आई लव यू। तो तुम जो आए वो पास्ट का ही है, लेकिन उससे पहले मैंने एक चीज़ कर रखी थी, दरवाजे बंद कर रखे थे, ठीक है। अगर मैं आप, अगर मैं किसी को बोलूँ, अ, कि भाई I had made a confusion in my mind before, but now it is cleared. But I cleared, uh, that doubt without, uh, like while watching your video. कि आपकी वीडियो को देखते हुए मुझे मेरा वो डाउट क्लियर हो गया, पहले मैंने बना रखा था। तो आपने जो मेरी वीडियो को देखा, जब आप कमेंट लिख रहे हो तो वो भी उसके लिए पास्ट है, उसके पास्ट में भी आपके दिमाग में कन्फ्यूजन था, ठीक है। या फिर मैं बोलूँ कि यार I had gone to play, I had gone to play when you came at my home. मेरे दोस्त ने बोला मैं पाँच बजे तेरे घर आया था तो मिला ही नहीं। मैं बोलूँ साढ़े चार बजे मैं खेलने चला गया था। तो when you came at my home, जब तू मेरे घर आया, उससे पहले क्या हुआ, I had gone to play, मैं खेलने के लिए चला गया था, ऐसे। तो यहाँ पे सेंटेंस क्या है, और देखिए रखे थे वाला सेंस क्या होता है कि जैसे मैं बोलूँ यार तू पार्टी में आया नहीं, मैंने तेरे लिए, अ, मान लो मैंने तेरे लिए खाने की चीज़ें बचा रखी थी, ठीक है, तो वहाँ पे तू पार्टी में आया नहीं, ये भी पास्ट की बात है, उससे पहले ही मैंने तेरे लिए कुछ चीज़ें बचा रखी थी। सो ये इस तरीके के सेंटेंस होते हैं, ठीक। सो मैंने तो प्यार के लिए अपने सारे दरवाजे बंद कर रखे थे, आई हैड शट, अब शट की फॉर्म शट ही होती है, ठीक है, यहाँ थर्ड फॉर्म लगती है, I had shut all my doors to love, कि मैं अपने प्यार, अपने लिए प्यार के सारे दरवाजे, मतलब प्यार के लिए, प्यार के लिए मैं अपने सारे दरवाजे बंद कर चुकी थी। So I had shut all my doors, मैं अपने सारे दरवाजे बंद कर चुकी थी टू लव, प्यार के लिए। और फिर तुम हँसते नाचते गाते आए, ठीक है, ये है अब आपका पास्ट, अ, इंडेफिनिट। तो पास्ट परफेक्ट के साथ ना पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस एक चलता ही है ज़्यादातर, मतलब 99% चलेगा ही चलेगा। क्यों? क्योंकि हम पास्ट परफेक्ट सेंटेंस तभी बोलते हैं जब किसी पर्टिकुलर सेंटेंस जो कि पास्ट का है उसके पास्ट के बारे में बात कर रहे हो। तो मैं बात तब की कर रहा हूँ जब तू मेरे घर आया, तो the time when you came at my home, जब तू मेरे घर आया उससे पहले मैं खेलने जा चुका था। सो, अब जो उससे पहले हुआ उसमें हैड लगेगा। So I had gone to play, ठीक है, ये चीज़ होती है। तो ये अब इसने पहला, पहला सेंटेंस तो यहाँ पे बोल दिया कि मैंने अपने सारे दरवाजे बंद कर लिए थे, तो किस चीज़ से पहले, मतलब किस चीज़ के बाद बंद, अ, सॉरी, किस चीज़ से पहले बंद किए थे, तो ठीक है, एक हैड के साथ तो मैंने वो सेंटेंस लगा दिया जो मैंने पहले कर लिया था कि I had gone to play, मैं खेलने चला गया था, किस, किस चीज़ से पहले, जब तू आया उससे पहले, ठीक है। तो मैंने सारे दरवाजे बंद कर लिए थे, मैंने सारे दरवाजे बंद कर रखे थे प्यार के लिए, किस चीज़ से पहले। एंड देन यू केम, और फिर तुम आए, लाफिंग डांसिंग एंड सिंगिंग।
ठीक है। अब कोई चीज़ करते, अब एक देखिए दो चीज़ समझने की कोशिश करो। एक तो होता है कि मैंने नाचते हुए काम किया या फिर मैंने टीवी देखते हुए अपना होमवर्क किया, ठीक है। सो ऐसी जगह पे तो वाइल का यूज़ होता है, ठीक है, कि इस चीज़ के दौरान ये चीज़ करते करते मैंने, कल मैंने सेंटेंस सिखाया था एक ना कि मैं बोलते बोलते अटक जाता हूँ, ठीक। सो एक मैंने बोला कि मैं टीवी देखते देखते अपना काम कर रहा हूँ या फिर टीवी देखते हुए काम कर रहा हूँ। So I am doing my work while watching TV, एक तो ये हो गया। लेकिन अगर मैं ये बोलूँ कि मैंने उसको खेलते हुए देखा, ठीक है, so I saw him while playing अगर मैंने लगा दिया, सो वाइल प्लेइंग का मतलब हो जाएगा कि मैं खेल रहा था, मैंने खेलते खेलते उसको देखा। लेकिन मैं कह रहा हूँ कि मैंने उसे खेलते हुए देखा, सो आई सॉ हिम, सिर्फ एक्शन में I N G लगा दो, आई सॉ हिम प्लेइंग, ऐसे बनता है। सो यहाँ पे और फिर तुम हँसते नाचते गाते आए, and then you came laughing dancing and singing. अगर मैं यहाँ पे वाइल लगा दूँ, then you came while laughing dancing and singing, तो इसका मतलब हो गया और फिर तुम आए जब मैं ये कर रही थी, मैं नाच रही थी, गा रही थी, वो वाला सेंस हो जाएगा, ठीक है। So I, so and then you came, और फिर तुम आए लाफिंग डांसिंग एंड सिंगिंग, नाचते गाते और हँसते हुए, और बोल दिया कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। अब देखिए बोल दिया वाला जो सेंस है ना यहाँ पे, <coughs> ये होता है घोषणा वाला कि तुमने तो, तुमने तो ये चीज़ बोल दी, ठीक है, लेकिन उस चीज़ से आगे क्या होगा, तो तुमने तो इस चीज़ को घोषित कर दिया। तो यहाँ पे सेड भी लगा सकते हो, अगर आपको सेड लगाना है तो सेड भी लगा सकते हो, से के second form, and you said, और तुमने बोल दिया, ये वाला एंड सेड और बोल दिया। लेकिन एक सेंस को अगर समझो तो वो बोलना होता है कि डिक्लेयर कर दिया, तुमने तो इस चीज़ को बोल दिया भाई, लेकिन अगले बंदे की तो सोचो, तो वो डिक्लेयर वाला सेंस आता है। एंड डिक्लेयर्ड और डिक्लेयर कर दिया मतलब घोषित, शुद्ध हिंदी में बोलूँ तो घोषित होता है डिक्लेयर का मतलब। और बोल दिया and declare that I love you, कि मैं तुमसे प्यार करता हूँ। मैंने तुमसे सीखा सच्चा प्यार क्या होता है, ठीक है। So I have learned it from you, ऐसे भी बोल सकते हो, ठीक है। फ्रॉम you I learned, तुमसे मैंने सीखा, ऐसे भी बोल सकते हो। इस सेंटेंस को आप चाहो तो पास्ट इंडेफिनिट में बना लो, चाहो तो प्रेजेंट परफेक्ट में बना लो, दोनों सही हैं, ठीक है। सो मैंने तुमसे सीखा, वैसे सीखने वाली जो चीज़ होती है ना ज़्यादातर वो आपकी प्रेजेंट परफेक्ट में ही होती है, क्योंकि सीखी हमने पास्ट में है लेकिन अभी भी वो चीज़ मुझे आती है, ठीक। तो अगर ग्रामेटिकली वैसे बिल्कुल करेक्ट कहीं लिखना हो तो आप हैज़ हैव लगा दो, या फिर प्रेजेंट पास्ट इंडेफिनिट में रखोगे तो वो भी चलता है, दोनों बहुत ज़्यादा कॉमन इंटरचेंजेबल हैं ये। So from you I learn, तुमसे मैंने सीखा व्हाट ट्रू लव इज़, कि सच्चा प्यार क्या होता है, ठीक है। व्हाट ट्रू लव इज़, कि सच्चा प्यार क्या होता है, या फिर व्हाट इज़ ट्रू लव। अगर मैंने ये ऐसे बना दिया ना तो ये क्वेश्चन बन जाता है कि सच्चा प्यार क्या होता है। लेकिन हम एक चीज़ अब बताते हैं ना, so what true love is, ठीक है। सो नाउ I know, जैसे कि मैं बोलूँ now I know how to use this sentence, कि अब मैं जानता हूँ कि इस सेंटेंस को कैसे यूज़ करना है। सो जो क्वेश्चन वाले सेंटेंस होते हैं ना, वो बताने के लिए भी इस तरीके से यूज़ हो जाते हैं, ठीक है। So now I know where he lives, या फिर where, where does he live, कि अब मैं जानता हूँ वो कहाँ रहता है। अगर मैंने यहाँ पे सिर्फ इतना ही रखा कि वेयर डज ही लिव, तो ये क्वेश्चन बन गया कि वो कहाँ रहता है। लेकिन अगर मुझे बोलना है कि नाउ I know, मैं अब जानता हूँ वेयर डज ही लिव, कि वो कहाँ रहता है, या फिर वेयर ही लिव्स, वो कहाँ रहता है। तो यहाँ पे सेंटेंस क्या बना, तुमसे मैंने सीखा, from you I learn what true love is, ठीक है, या फिर व्हाट इज ट्रू लव, ऐसे भी बोल सकते हो कि सच्चा प्यार क्या होता है। तुमने मुझमें एक बार फिर प्यार जगा दिया, ठीक है। अब इस जगाने को क्या बोलते हैं पता है, अवेकन। कोई भी चीज़ हमारे अंदर होती है ना, तो वो विद इन our self होती है, विद इन, इनसाइड मी, ये भी आप बोल सकते हो। विद इन जो है ये थोड़ा अच्छा सा लगता है। सो कोई भी जो हमारे अंदर की चीज़ होती है और वो जागती है, सो that is awaken, ठीक है। अवेकन, ये अवेकन की सेकंड फॉर्म है, ठीक है। तो ये तुमने जगा दिया, ठीक। सो you awaken, तुमने जगा दिया, love in me once again, मुझ में प्यार एक बार फिर से। तो पूरा क्या बना, पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है ये, तुमने मुझमें एक बार फिर प्यार जगा दिया, you awaken love in me once again. जो प्यार या फिर जिस प्यार को मैंने अपने अंदर बहुत पहले ही मार दिया था, ये एक तो ये हो गया कि जिस प्यार को मैंने अपने अंदर बहुत पहले ही मार दिया था। दूसरा ये हो गया कि जो प्यार मैं अपने अंदर बहुत पहले मार चुकी थी। अब देखो इसमें हैड क्यों लगेगा, क्योंकि हम उस टाइम की बात कर रहे हैं कि तुमने वो प्यार जगा दिया, ये पास्ट की बात है कि तुमने प्यार जगा दिया, ये पास्ट की बात है। उससे भी पहले मैं उसको मार चुकी थी, ठीक है, मैंने उसको मार रखा था, मैंने उसको मार दिया था और तुमने जगा दिया। तो ये इन दोनों सेंटेंस में देखो कि मैंने उसको मार दिया था और तुमने जगा दिया। सबसे पहले क्या हुआ, सबसे पहले मारा था, जगाया तो बाद में है। तो मारा वाला जो होगा उसमें हैड लगेगा, जो जगाया वाला होगा वो पास्ट इंडेफिनिट होगा। सेम जैसे यहाँ पे हुआ, you awaken love in me once again, ये पास्ट इंडेफिनिट है क्योंकि उससे पहले क्या हुआ था, जो प्यार को मैंने अपने अंदर बहुत पहले ही मार चुकी थी, जो प्यार को मैंने अपने अंदर बहुत पहले मार चुकी थी, जिस प्यार को मैंने अपना अपने अंदर मार रखा था। तो जब जो जिस ये वाला हो ना, सो आप देखेंगे वहाँ द से शुरू होता है सेंटेंस। जो लड़का सोफे पे बैठा है, the boy who is sitting on the sofa, ठीक है, जो लड़का शोर मचा रहा है ना उसको बुला के लाओ, so the boy who is making the noise call him, ठीक। सो जो प्यार, जो प्यार को मैंने अपने अंदर बहुत पहले ही मार चुकी थी, so the love that I had killed, kill की थर्ड फॉर्म है ये, सेकंड नहीं है। So the, the love that I had killed within me, मेरे अंदर, वही ना, विद इन मी, इनसाइड मी बोलोगे वो भी ठीक है, लेकिन विद इन ज़्यादा अच्छा लगता है। Within me long back, long back का मतलब बहुत टाइम पहले, ठीक है, तो सिंपल सेंटेंस है। जिस प्यार को मैंने अपने अंदर बहुत पहले ही मार रखा था, जो प्यार मैं बहुत अपने अंदर बहुत पहले ही मार चुकी थी। So the love that I had killed within me long back. तुम मेरी ज़िंदगी में क्यों आए राज? अब ये सिंपल सा पास्ट इंडेफिनिट सेंटेंस है। तुम मेरी ज़िंदगी में क्यों आए, तुम क्यों आए, why did you come, simple है। सो तुम मेरी ज़िंदगी में क्यों आए, why did you come in my life Raj, कि तुम मेरी ज़िंदगी में क्यों आए राज। अब मैं क्या करूं, what do I do now, इसको हम कई तरीके से बोलते हैं। What do I do now, what, what should I do now, what to do now, इस तर, इस चीज़ को हम कई तरीके से बोलते हैं। आपको जो अच्छा लगे आप यूज़ कर लो, ठीक है। What to do, what do I do, what should I do, कुछ भी लगा सकते हो। तो यहाँ पे मैंने बोल दिया अब मैं क्या करूँ, what do I do now. मैं एक शादीशुदा लड़की हूँ। अब शादीशुदा को हम बोलते हैं married. So I am a married girl, I am a married girl. Without action वाला सेंटेंस है, कोई एक्शन नहीं है, प्रेजेंट का है, इज एम आर लगेगा। आई का, आई की बात चल रही है, आई के साथ एम लगेगा। So I am a married girl, मैं एक शादीशुदा लड़की हूँ। तो अब बस एक बहुत ही आसान सवाल का जवाब दे दो। So now just answer a very simple question. So now just answer a very simple question. अब जो भी चीज़ हम कुछ किसी को करने के लिए बोलते हैं ना, वो do does वाला सेंटेंस होता है, ठीक है। बिल्कुल सिंपल में प्रेजेंट इंडेफिनिट भी नहीं होता। आ, मुझे ये करना, मुझे ये दे दो, सो गिव मी दिस, तुम उसे ये मत दो, don't give it to this, ठीक है, like don't give it to him, तुम उसे ये मत दो। इस तरीके की जो चीज़ें होती है ना, यहाँ do does लगता है। शोर मत मचाओ, डोंट मेक अ नॉइस, ठीक, ऐसे वाले। सो, अब बस, तो अब बस एक बहुत ही आसान सवाल का जवाब दे दो। तो से सेंटेंस शुरू हो रहा है तो सो लगाएंगे, ठीक है। सो नाउ, तो अब just answer a very simple question, बस एक जवाब दे दो, बस जवाब दे दो एक बहुत ही सरल सवाल का, एक बहुत ही आसान सवाल का, ठीक है। तो अब बस एक बहुत ही आसान सवाल का जवाब दे दो। So now just answer a very simple question. अब मैं क्या करूं, what do I do now, ठीक है, मैं अब क्या करूं, what do I do now, ठीक है। तो वो ये थे आज के सेंटेंसेस। आई होप आपको वीडियो पसंद आई होगी। कोई डाउट है, कोई कंफ्यूजन है, कमेंट बॉक्स में जाओ, वहाँ मुझसे पूछ लो। वीडियो पसंद आई तो लाइक करो, नए हो लाइक सब्सक्राइब दोनों करो। Thank you.